हेलो स्टूडेंट्स, मैं Purnima Gupta, Assistant Professor, Department of Psychology, R S College Tarapur, Munger University के अंतर्गत कार्यरत हूँ। आज मैं आपके सामने degree part one psychology honours के 2nd paper के सिलेबस से एक टॉपिक लेकर उपस्थित हूँ। यह topic degree part two psychology subsidiary के सिलेबस से भी संबंधित है। आज का टॉपिक है मेंटल कन्फ्लिक्ट या मानसिक संघर्ष। आज इस परिचर्चा के द्वारा हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि मानसिक संघर्ष क्या है, इसे हम कैसे परिभाषित कर सकते हैं, मानसिक संघर्ष के विभिन्न आधार क्या हैं और मानसिक संघर्ष कितने प्रकार के होते हैं। कन्फ्लिक्ट लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है strike two things at the same time, यानी संघर्ष एक ही समय दो हितों में टकराव या द्वंद्व की स्थिति है। यह द्वंद्व तीन प्रकार की परिस्थितियों में उत्पन्न हो सकता है। पहला, स्वयं व्यक्ति के भीतर संघर्ष यानी इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट, व्यक्ति एवं व्यक्ति के बीच संघर्ष यानी इंटरपर्सनल कॉन्फ्लिक्ट, और तीसरा, व्यक्ति एवं पर्यावरण के बीच संघर्ष यानी इन्वायरमेंटल कॉन्फ्लिक्ट। मानसिक संघर्ष व्यक्ति के भीतर प्रेरकों का संघर्ष है। आज की इस चर्चा में हम मानसिक संघर्ष को समझने का प्रयास कर रहे हैं, अतः हमारी चर्चा इस प्रथम श्रेणी के संघर्ष से यानी इंट्रापर्सनल कॉन्फ्लिक्ट से संबंधित होगी। हम इसके बारे में ही चर्चा करेंगे। मानसिक संघर्ष प्रेरकों का संघर्ष है, यानी जब दो या दो से अधिक इच्छाओं, प्रेरकों, लक्ष्यों, मूल्यों आदि में टकराव या द्वंद्व उत्पन्न होता है। कहने का तात्पर्य है कि जब व्यक्ति में एक से व्यक्ति के सामने एक से अधिक विकल्प होते हैं, प्रत्येक विकल्प समान रूप से शक्तिशाली होते हैं, तत्काल अपनी संतुष्टि चाहते हैं, परंतु उनका एक समय एक ही साथ संतुष्टि संभव नहीं होता। ऐसे में व्यक्ति के समक्ष निर्णय का संकट उत्पन्न हो जाता है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने दैनिक जीवन में कई निर्णय लगातार लेने पड़ते हैं, जिससे उसका व्यवहार तंत्र, अपने आसपास के लोगों के साथ सामाजिक संबंध और अपने वातावरण के साथ समायोजन की गुणवत्ता निर्धारित होती है। ऐसे में असमंजस या अनिर्णय की स्थिति से जीवन में गतिरोध उत्पन्न होता है। इस गतिरोध के फलस्वरूप उत्पन्न अंतर्द्वंद्व को मानसिक संघर्ष की संज्ञा दी जाती है। मानसिक संघर्ष के स्वरूप को परिभा को स्पष्ट करने के लिए मनोवैज्ञानिकों ने इसे परिभाषित करने का प्रयत्न किया है। आइए हम भी एक दो परिभाषाओं के सहारे इसके स्वरूप को समझने का प्रयत्न करें। पहली परिभाषा हम लेते हैं बोरिंग लैंगफील्ड एवं बेल्ड महोदय की, जिसके अनुसार मानसिक संघर्ष उस अवस्था को कहते हैं जिसमें दो या दो से अधिक परस्पर विरोधी प्रवृत्तियां एक ही साथ अपनी संतुष्टि चाहती हैं, जबकि व्यक्ति उन्हें एक साथ संतुष्ट करने में समर्थ नहीं रहता। इस परिभाषा में इच्छाओं के परस्पर विरोधी स्वरूप और एक साथ उनकी संतुष्टि की असमर्थता पर विशेष बल डाला गया है, जिससे मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति होती है। दूसरी परिभाषा कोलमैन महोदय की है, जिनके शब्दों में a conflict is the anticipated frustration entailed in the choice of either alternatives, यानी एक विकल्प के चयन के कारण दूसरे विकल्प की दूसरे विकल्प से संबंधित दूसरे विकल्प से वंचित रहने की हताशा को ही मानसिक संघर्ष की संज्ञा दी जाती है। इन दोनों परिभाषाओं के विश्लेषण से मानसिक संघर्ष के स्वरूप के बारे में कुछ तथ्यों का पता चलता है। जैसे पहला, दो या दो से अधिक इच्छाओं की एक साथ उपस्थित होने के कारण मानसिक संघर्ष उत्पन्न होते हैं। ये इच्छाएं परस्पर विरोधी या प्रतिकूल स्वरूप की होती हैं। कहने का तात्पर्य है कि इन इच्छाओं का स्वरूप इस प्रकार का होता है कि एक का चयन करने पर दूसरे का स्वतः निषेध हो जाता है, दोनों की पूर्ति एक साथ संभव नहीं होती। तीसरा तथ्य है कि इनमें से किसी एक के पक्ष में निर्णय करना कठिन होता है, क्योंकि दोनों समान रूप से आकर्षक या समान रूप से विकर्षक होती हैं। दोनों की प्रबलता समान होती है। ऐसे में किसी एक का चयन करना और एक को छोड़ना ये असमंजसकारी होता है, अनिर्णय की स्थिति उत्पन्न करता है। चौथा, इस अनिर्णय से मानसिक तनाव एवं मान, मानसिक तनाव उत्पन्न होता है, जिससे मानसिक संतुलन नष्ट होता है, ना मानसिक संतुलन बिगड़ता है। अतः व्यक्ति यदि शीघ्र ही अपने मानसिक संघर्षों का कोई प्रभावी समाधान नहीं ढूंढ पाता तो उसके व्यवहार में असामान्यता के लक्षण उत्पन्न होने लगते हैं, जिससे वह कुसमायोजन का शिकार हो जाता है। मानसिक मानसिक संघर्ष के स्वरूप को और अच्छी तरह समझने के लिए आइए हम ये समझने का प्रयास करें कि मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति के आधार क्या हैं। मानसिक संघर्ष किसी भी व्यक्ति के लिए एक सार्वभौमिक परिघटना है। कहने का तात्पर्य है कि प्रत्येक व्यक्ति अपने जीवन में कभी न कभी मानसिक संघर्ष की अनुभूति करता ही है।
मानसिक संघर्षों की उत्पत्ति के जितने भी आधार हैं, जितने भी कारण हैं, उन्हें हम तीन आधार में रख सकते हैं। पहला है जीवन एवं मृत्यु मूल प्रवृत्ति। सिगमंड फ्रायड ने यह स्पष्ट करने का प्रयत्न किया कि प्रत्येक व्यक्ति में दो मूल प्रवृत्तियाँ जन्मजात होती हैं। ये दो, ये मूल प्रवृत्तियाँ हैं जीवन मूल प्रवृत्ति और मृत्यु मूल प्रवृत्ति। इनकी प्रकृति एक दूसरे से परस्पर विरोधी होती है। जीवन मूल प्रवृत्ति रचनात्मक प्रवृत्ति है, जिसे सिगमंड फ्रायड ने इरोज की संज्ञा दी, और मृत्यु मूल प्रवृत्ति विध्वंसात्मक प्रवृत्ति है, जिसे उन्होंने थैनाटोस कहा। किसी एक विशेष समय में व्यक्ति का व्यवहार इन दोनों मूल प्रवृत्तियों के सापेक्ष बल का परिणामी होता है, जिसे हम एक सूत्र के द्वारा, एक फॉर्मूला के द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। Behaviour is the function of interaction between life instinct and death instinct. किसी एक विशेष परिस्थिति में यदि जीवन मूल प्रवृत्ति की प्रबलता मृत्यु मूल प्रवृत्ति की तुलना में अधिक होती है, वैसी स्थिति में व्यक्ति रचनात्मक व्यवहार दर्शाता है, यथा प्रेम, सहयोग, सौहार्द आदि। यदि किसी परिस्थिति में जीवन मूल प्रवृत्ति की प्रबलता मृत्यु मूल प्रवृत्ति की अपेक्षा निम्न होती है, अर्थात मृत्यु मूल प्रवृत्ति की प्रबलता उच्च होती है, अधिक होती है, वैसी स्थिति में व्यक्ति विध्वंसात्मक व्यवहार दिखलाता है, यथा क्रोध, घृणा, आक्रामकता आदि। जब जीवन मूल प्रवृत्ति और मृत्यु मूल प्रवृत्ति की प्रबलता समान होती है, वैसी स्थिति में अनिर्णय या अंतर्द्वंद की उत्पत्ति होती है, जो मानसिक संघर्ष को उत्पन्न करते हैं, जो मानसिक संघर्ष के आधार होते हैं, मानसिक संघर्ष उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार जीवन और मृत्यु मूल प्रवृत्ति में परस्पर विरोध होने के कारण मानसिक संघर्ष उत्पन्न होता है। दूसरा आधार है हीनता की भावना, feeling of inferiority. Alfred Adler ने इस भावना, हीनता की भावना को मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति का सबसे महत्वपूर्ण कारण माना है। एडलर के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक व्यक्ति में अपने आप को श्रेष्ठ सिद्ध करने की प्रवृत्ति होती है, परंतु किसी शारीरिक दोष के कारण या अपनी योग्यताओं या कार्यक्षमता में अविश्वास के कारण यदि व्यक्ति हीनता से ग्रसित हो जाए, हीन भावना से ग्रसित हो जाए, वैसी स्थिति में निर्णय लेने में असमंजस की स्थिति उत्पन्न होती है, निर्णय लेने में मुश्किल आती है, जिससे मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति होती है। तीसरा आधार है सामाजिक सांस्कृतिक बाधाएँ या सोशियो कल्चरल कॉन्फ्लिक्ट। व्यक्ति की जो भी इच्छाएँ हैं उसकी पूर्ति वातावरण में रहकर ही, अपने पर्यावरण के अंतर्गत ही हो सकती हैं, पर्यावरण के अंदर ही उन इच्छाओं की पूर्ति संभव है।
परंतु यदि ये इच्छाएँ, जब ये इच्छाएँ सामाजिक और सांस्कृतिक मानदंडों के विपरीत होती हैं, वैसी स्थिति में इनकी पूर्ति में बाधा उत्पन्न होता है। सिगमंड फ्रायड ने इसे ईड एवं सुपर ईगो के कन्फ्लिक्ट के रूप में दर्शाने का प्रयत्न किया है, स्पष्ट करने का प्रयत्न किया है। ईड व्यक्ति की अतार्किक एवं अविवेकशील प्रकृति है, जो जिसका वास्तविकता के साथ कोई संबंध नहीं होता, जिसे उचित अनुचित का कोई ज्ञान नहीं होता। अतः यह अपनी सभी इच्छाओं की तत्काल संतुष्टि चाहता है। परंतु यदि ये इच्छाएँ असामाजिक एवं अनैतिक हों, वैसी स्थिति में व्यक्ति का सुपर ईगो जो नैतिकता के सिद्धांत पर कार्य करता है, जो नैतिक होता है, वह व्यक्ति में दोष भावना या पश्चाताप की भावना उत्पन्न करता है, जिसके कारण व्यक्ति में मानसिक अंतर्द्वंद या मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति होती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि जब मूल प्रेरकों में परस्पर विरोध हो, व्यक्ति में आत्मविश्वास की कमी हो या लक्ष्य प्राप्ति के मार्ग में सामाजिक सांस्कृतिक अवरोध हो, तो परिणाम स्वरूप मानसिक संघर्ष की उत्पत्ति होती है। आइए अब हम ये देखने का प्रयास करें कि इन आधारों पर उत्पन्न मानसिक संघर्ष कितने प्रकार के हो सकते हैं, कितने प्रकार की परिस्थितियाँ व्यक्ति में मानसिक संघर्ष उत्पन्न करती हैं। मानसिक संघर्ष के प्रकार को लेविन ने अपनी फील्ड थ्योरी के द्वारा, फील्ड थ्योरी के अंतर्गत स्पष्ट करने का प्रयत्न किया है। किसी भी व्यक्ति के जीवन में दो प्रकार की परिस्थितियाँ उत्पन्न होती हैं। पहली वह परिस्थिति जब व्यक्ति किसी चीज़ को पसंद करता है, किसी लक्ष्य को पसंद करता है और उसे पाना चाहता है। दूसरी स्थिति यदि व्यक्ति किसी चीज़ को नापसंद करता है और उससे बचना चाहता है। इन दोनों स्थितियों के परस्पर संयोग से लगभग चार तरह की परिस्थितियाँ उत्पन्न होने की संभाव्यता होती है, जिसके आधार पर लेविन ने मानसिक संघर्षों के चार प्रकार बताए हैं। पहला, उपागम उपागम संघर्ष यानी अप्रोच अप्रोच कॉन्फ्लिक्ट। यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब किसी व्यक्ति के सामने दो धनात्मक लक्ष्य यानी दो समान रूप से आकर्षक लक्ष्य उत्पन्न होते हैं, जिसमें से किसी एक एक का ही चयन करने की बाध्यता होती है, क्योंकि दोनों की पूर्ति एक साथ संभव नहीं होती है। और एक का चयन करेंगे तो दूसरे का स्वतः निषेध हो जाएगा। उदाहरण के लिए यदि खरीदारी करते वक्त व्यक्ति को दो ड्रेस समान रूप से पसंद है, ऐसी स्थिति में किसे खरीदें और किसे छोड़ें? यदि व्यक्ति को दो विवाह निमंत्रण प्राप्त हुए हैं, दोनों समान रूप से प्रिय व्यक्ति हैं, लेकिन दोनों एक ही तिथि को अलग अलग शहरों में आयोजित हैं, ऐसी स्थिति में किसमें जाएँ, किसमें किसको छोड़ें? इसी प्रकार यदि एक बेरोजगार व्यक्ति को अपने गृह नगर से दूर दूसरे शहर में नौकरी मिलती है तो एक तरफ नौकरी है, यानी जीविकोपार्जन एवं आर्थिक स्वावलंबन का साधन है, तो दूसरी तरफ अपने परिवार का साथ एवं उसके प्रति जिम्मेदारियाँ हैं। व्यक्ति दोनों को पाना चाहता है, दोनों में किसी से वंचित रहना नहीं चाहता, लेकिन दोनों की पूर्ति एक साथ संभव नहीं हो सकती। ऐसी स्थिति में व्यक्ति उपागम उपागम संघर्ष का अनुभव करता है, उपागम उपागम संघर्ष का सामना करता है। तुलनात्मक रूप से यह संघर्ष अन्य स्थितियाँ, अन्य जो स्थितियाँ जीवन में उत्पन्न होती हैं उसकी तुलना में यह न्यूनतम तनावकारी होता है, क्योंकि यहाँ दोनों ही लक्ष्य धनात्मक होते हैं। किसी का भी चयन व्यक्ति के लिए हानिकारक नहीं होता, परंतु दोनों में से किसी एक को छोड़ना आसान नहीं होता, किसी एक का चयन करना आसान नहीं होता। मुश्किल इस, इसके, इसमें जो मुश्किल है उसके कारण दूसरे लक्ष्य के धनात्मक, दूसरा जो लक्ष्य है उसके धनात्मक पक्ष से वंचित रहने का जो मुश्किल है वो निर्णय में कठिनाई उत्पन्न करता है और व्यक्ति उपागम उपागम संघर्ष का, उपागम उपागम संघर्ष का सामना करता है। दूसरी परिस्थिति है परिहार परिहार संघर्ष, यानी अवॉइडेंस अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। यह परिस्थिति तब उत्पन्न होती है जब व्यक्ति के सामने दो परस्पर विरोधी लक्ष्य, दो निषेधात्मक लक्ष्य एक साथ उत्पन्न होते हैं। व्यक्ति दोनों से ही बचना चाहता है, दोनों के प्रति विकर्षण का भाव है, दोनों में से किसी को वो पाना नहीं चाहता, दोनों से बचाव करना चाहता है, लेकिन दोनों से एक साथ बचाव संभव नहीं है। यदि व्यक्ति एक से अपना बचाव करता है तो दूसरे को स्वीकार करना बाध्यकारी है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के सामने इधर कुआँ उधर खाई वाली मनस्थिति उत्पन्न होती है। व्यक्ति यदि एक से बचने के लिए अपने कदम पीछे खींचता है तो दूसरे में गिरना तय है। उदाहरण के लिए, यदि दो अरुचिकर विषयों में से किसी एक का चयन करने की बाध्यता हो, जबकि छात्र दोनों विषयों में कमजोर है, दोनों से वो बचना चाहता है, लेकिन किसी एक का चयन करना बाध्यकारी हो। एक बालक असाइनमेंट नहीं करना चाहता, होमवर्क नहीं करना चाहता, होमवर्क से बचना चाहता है, लेकिन साथ ही असाइनमेंट पूरा नहीं करने की स्थिति में मिलने वाली सज़ा से भी बचना चाहता है। दोनों से एक साथ बचाव संभव नहीं है।
इसी प्रकार यदि कोई हथियारबंद अपराधी किसी व्यक्ति की जमा पूंजी लूटना चाहता है और विरोध करने पर जान गंवाने का खतरा हो, व्यक्ति दोनों में से कुछ भी नहीं, दोनों में से किसी को भी खोना नहीं चाहता, न तो अपनी संपत्ति खोना चाहता है, न जान गंवाना चाहता है। ऐसी स्थितियों में उत्पन्न द्वंद्व को परिहार परिहार संघर्ष कहते हैं। तीसरी स्थिति है उपागम परिहार संघर्ष, यानी अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब व्यक्ति एक ही लक्ष्य के प्रति आकर्षण एवं विकर्षण का परस्पर विरोधी भाव एक ही साथ महसूस करता है। यहाँ लक्ष्य दो नहीं है, लक्ष्य एक ही है, लेकिन एक ही लक्ष्य में एक ही स्थिति में धनात्मक एवं निषेधात्मक दोनों गुण होते हैं। उसकी कुछ बातें व्यक्ति को पसंद है जो आकर्षण का भाव उत्पन्न करती है, कुछ बातें नापसंद है जिसके कारण व्यक्ति विकर्षण महसूस करता है। यदि व्यक्ति उसका चयन करता है तो नापसंद चीज़ें भी साथ ही आएंगी, और यदि त्याग करता है तो पसंद की चीज़ें भी छोड़नी पड़ेंगी। उदाहरण के लिए एक विद्यार्थी अपने महाविद्यालय के फुटबॉल टीम में खेलना चाहता है जिससे उसे पहचान और प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, परंतु साथ ही खेलने के क्रम में शारीरिक चोट लगने एवं घायल होने के भय के कारण खेल के प्रति विकर्षण का भाव भी है। इसी प्रकार एक कार सस्ती मिल रही है परंतु पुरानी है, यदि उसे खरीदते हैं तो पुराने होने का जो दोष है वो भी साथ में लेना स्वीकार करना पड़ेगा, और अगर उसे छोड़ते हैं तो फिर इतनी सस्ती कार मिलेगी नहीं। एक डायबिटिक व्यक्ति यानी मधुमेहग्रस्त व्यक्ति को मिठाइयाँ पसंद है, लेकिन वो उसके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं। एक व्यक्ति पारिवारिक जीवन की खुशी के लिए शादी करना चाहता है, परंतु पारिवारिक जीवन की जिम्मेदारियां स्वीकार करना नहीं चाहता। दोनों चीज़ें एक साथ संभव नहीं है। एक व्यक्ति को ऐसी नौकरी मिलती है जिसमें उच्च वेतनमान एवं सुविधाएं हैं, परंतु बहुत जोखिम भरा कार्य है। ऐसी स्थिति में स्वीकार करे या छोड़े, ये द्वंद्व उत्पन्न होता है। इन परिस्थितियों में जो द्वंद्व उत्पन्न होता है उसे उपागम परिहार संघर्ष कहते हैं। चौथी परिस्थिति है द्वि उपागम परिहार संघर्ष, यानी डबल अप्रोच अवॉइडेंस कॉन्फ्लिक्ट। सामान्यतः दैनिक जीवन में ऊपर की तीनों स्थितियों से कहीं अधिक जटिल परिस्थिति का सामना करना पड़ता है, जब व्यक्ति के सामने दो परस्पर विरोधी लक्ष्य में से किसी एक का चयन करना है और साथ ही प्रत्येक लक्ष्य में कुछ धनात्मक और कुछ निषेधात्मक बातें एक साथ होती हैं, यानी व्यक्ति जिसके, जिसे भी चुनता है, जिसका भी चयन करता है, उसकी दोनों बातें एक साथ प्राप्त होगी। उदाहरण के लिए व्यक्ति को दो में से एक मकान खरीदना है, जबकि दोनों में कुछ धनात्मक और कुछ निषेधात्मक गुण हैं, यानी दोनों में कुछ गुण हैं, कुछ दोष भी हैं। व्यक्ति जिसका भी चयन करेगा उसके गुण दोष को एक साथ स्वीकार करना पड़ेगा। इसी प्रकार यदि व्यक्ति को गांव या शहर में रहने का निर्णय करना है, यदि व्यक्ति गांव में रहता है तो प्रदूषण मुक्त, शांत वातावरण, खुला आवास मिलेगा, परंतु साथ ही गांव में उपभोक्ता सुविधाओं का स्तर निम्न है, बाजार नहीं है, स्वास्थ्य सेवाएं निम्न हैं। दूसरी ओर यदि शहरी निवास को का चयन करता है, शहर में निवास रखना पसंद करता है, तो वैसी स्थिति में प्रदूषित वातावरण, गंदगी एवं तंग आवास में रहना होगा, परंतु साथ ही उच्च उपभोक्ता सुविधाएं मिलेंगी, जैसे बाजार की सुविधा मिलेगी, उच्च स्वास्थ्य सेवाएं प्राप्त होंगी। इसी प्रकार यदि किसी व्यक्ति को दो विवाह प्रस्ताव प्राप्त होते हैं, एक धनी परंतु अशिक्षित है, दूसरा गरीब परंतु शिक्षित है। ऐसी स्थितियों में उत्पन्न द्वंद्व को द्वि उपागम परिहार संघर्ष कहते हैं। सामान्यतः यह संघर्ष व्यक्ति के चेतन मन में उत्पन्न होते हैं तथा व्यक्ति अपने सामने उपस्थित विकल्पों के तुलनात्मक विवेचन के द्वारा अपने संघर्ष का समाधान करने की कोशिश करता है। जैसे ही व्यक्ति किसी एक निष्कर्ष पर पहुंचता है, मानसिक संघर्ष समाप्त हो जाते हैं। जैसे उपागम उपागम संघर्ष में दो धनात्मक लक्ष्यों में से जो लक्ष्य अधिक धनात्मक हैं, व्यक्ति उसका चयन करता है। परिहार परिहार संघर्ष में जो लक्ष्य कम नुकसान देने वाला है, यानी lesser of the two evils, दो इविल्स में से जो कम परेशान करने वाला है उसका चयन कर सकता है। उपागम परिहार संघर्ष में लक्ष्य में जो धनात्मक और निषेधात्मक बातें हैं, इन दोनों के परिणामी वेक्टर से दोनों पे जिसका परिणामी बल ज़्यादा होगा उसके प्रति वो डिसीजन ले सकता है। इसी प्रकार द्वि उपागम परिहार संघर्ष में भी दोनों लक्ष्यों के और दोनों लक्ष्यों के धनात्मक और निषेधात्मक जो बल हैं, जो वेक्टर हैं, उनके परिणामी वेक्टर के आधार पर, परिणामी बल के आधार पर वो डिसीजन, कोई एक डिसीजन लेता है, दूसरे विकल्प को छोड़ता है और इस प्रकार अपने संघर्ष का समाधान करता है। परंतु जब व्यक्ति चेतन स्तर पर कोई समाधान ढूंढ पाने में विफल रहता है, तो चिंता, तनाव, कुंठा एवं अवसाद उत्पन्न होता है, जिससे बचने के लिए कई बार ये अतृप्त इच्छाएँ अचेतन में दमित कर दिए जाते हैं। अचेतन में दमित होने पर भी ये इच्छाएँ वहाँ निष्क्रिय नहीं हो जाती, बल्कि सक्रिय रूप से व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करने का प्रयत्न करती रहती हैं। ये इच्छाएँ दैनिक जीवन की भूलों, स्वप्न, कुंठा, चिंता आदि के रूप में अभिव्यक्त होने का प्रयास करती रहती हैं। हालाँकि व्यक्ति इसके मूल कारण के प्रति चेतन रूप से अवगत नहीं रहता। अनिर्णय एवं तनाव की स्थिति कायम रहने पर ये संघर्ष गंभीर मानसिक विकृति के कारण बन सकते हैं। अचेतन स्तर पर भी व्यक्ति का अहम इन संघर्षों के समाधान की चेष्टा करता है, जिसके लिए वह कई प्रकार की मनोरचनाएँ अर्थात अहम रक्षा युक्तियाँ, ईगो डिफेंस मैकेनिज्म का सहारा लेता है। अगले क्लास में, अगले लेक्चर में हम यह समझने का प्रयास करेंगे कि ईगो डिफेंस मैकेनिज्म क्या है, वे कितने प्रकार के होते हैं तथा इन मानसिक संघर्षों के समाधान में वे कितने प्रभावी या अप्रभावी होते हैं। उम्मीद करती हूँ मानसिक संघर्ष के स्वरूप को समझने में यह परिचर्चा उपयोगी सिद्ध हुई होगी। नेक्स्ट क्लास में ईगो डिफेंस मैकेनिज्म के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए keep learning, keep growing. Thank you.